पाठ पाँच, प्रिष्ट संख्या 26, भारत के बाहर से आने वाले लोग और उनका प्रभाव जाने कितने ही देशों से, भारत आये लोग अनेक, रंग, रूप, वेश, भाशा, न थी जिनकी एक कुछ लेने धन आये थे, तो कुछ करने आये व्यापार विब्थता भरी सभ्थता का, फिर यहीं बने आधार कौन है हम्में परदेशी, और कौन है भारतवासी नहीं जान सकता ये कोई, हम्में बसी एक्ता ऐसी हाँ, हम्में बसी एक्ता ऐसी इस पाठ में हम भारत ये सभ्थता वसंस्कृती की विभिन्नताओं के विशय में जानने का प्रयास करेंगे भारत विभिन्न सभ्थताओं वसंस्कृतियों का देश है समय समय पर भारत में बाहर से लोग आते रहे हैं जिन में से कुछ भारत में ही सदा के लिए बस गए इन विभिन्न बाहरी लोगों ने भारत ये सभ्थताओं संस्कृती पर प्रभाव डाला जिसे हम यहां के खान पान, रहन सहन, वेश भूशा, रीती रिवाजों आदी में देख सकते हैं इस पाठ में हम भारती ये संस्कृती पर पड़े कुछ प्रभावों को देखने का प्रयास करेंगे विशेश रूप से तुर्कों वा मुगलों के संदर्भ में ये पाठ भारत की एकता वा अनेकता को दर्शाता है सुलेमान परवतमालाएं जो हिमालय के दक्षणी ओर का विस्तार है खैबर और गोमल दर्रों से गुजरती है सुलेमान परवतमालाएं दक्षण की ओर बलूचिस्तान में किर्थार परवतमालाओं से जुड़ जाती है जिन्हें बोलन दर्र से होकर पार किया जा सकता है प्रिश्ट 26 पर एक मानचित्र है जिसमें वर्तमान के पाकिस्तान और वर्तमान के भारत को दर्शाय गया है भारत का इतिहास उन लोगों का दिल्चस्प विवरण है जो समय समय पर यहां आए वे अंतितहा यहां बस गए और उन्होंने भारत को अपना घर बना लिया इन जन समुदायों में युनानी, साइथियन, हून, अरब, तुर्की और फारस के लोगों ने संस्ठुती के विकास में योगदान दिया जिसमें कला, वास्तुकला, साहित्य, विशफूशा, खानपान, संगीत, मृत्य, चुत्रकला आदिशामिल हैं समय के साथ उन्होंने ततकालीन संस्कृती को प्रभावित किया और उन पर भी यहां की संस्कृती का प्रभाव पड़ा इससे एक नई मिली जुली संस्कृती का विकास हुआ ऐसे अनेक कारण थे जिनकी वज़ा से लोग इस महाद्वीप की और आकर्शित हुए ये एक ग्यात तथ्थे है कि प्राचीन काल में भी लोग इस उप महाद्वीप के एक भाग से दूसरे में यात्रा करते थे कभी-कभी हिमालय परवतमाला, अन्ने परवतों वा पहाडियों, नदियों, रेगिस्तानों और समुद्रों के कारण ये यात्राएं खतरनाक और दुर्गम भले ही हो जाती थी लेकिन असंभव नहीं लोग अनेक कारणों से यात्रा करते थे पुरुष महिलाएं और बच्चे या तो जीविका की तलाश में अथ्वा बाढ या सूखे जैसी प्राकृतिक विपदाओं से बचने के लिए यात्रा करते थे कभी-कभी सेनाएं अन्ने राज्यों पर विजय पाने के लिए भी ऐसा प्रयास करती थी व्यापार भी एक अन्ने कारण था जिसकी वजह से लोग यात्रा करते थे अक्सर व्यापारी कार्वा बना कर या जहाजों से यात्रा करते थे और मूल्लेवान वस्तुएं एक से दूसरे स्थान पर ले जाते थे कुछ लोग संभवता रोमांच की भावना से सहसिक याद्रा गरते थे आध्यात्मिक और शेक्षिक जरूरतों ने भी लोगों को इस महाद्वीप में आने के लिए प्रिरित किया लोग किस प्रकार भारत आये थे? लोग स्थल मार्ग और समुद्री रास्तों से हमारे देश में आये थे एरान, अफगानिस्तान और मध्धे एशिया से लोग पहाड़ी दर्रों से आक्रमनकारियों, व्यापारियों, यात्रियों और प्रवासियों के रूप में आये थे पहाड़ी दर्रों ने लोगों का आवा गमन सुगम बना दिया और बाद में इसी मार्ग से भारत, मध्धे एशिया और पश्चिम एशिया के बीच व्यापार और सांस्टुतिक संपर्कों को बढ़ावा मिला पहले अर्भी और बात में पुर्तगाली, डच तथा अंग्रेज समुद्री मार्गों से भारत आए भारत के इतिहास के बारे में बाहर से यहां आने वाले यात्रियों के विवरनों से जानकारी प्राप्त करना जो लोग भारत आये उन्होंने भारत, इसके लोगों, समाज, संस्कृति और परमपराओं के विशह में लिखा उनके विवरनों में भारत की कुछ प्रमुक एतिहासिक घटनाओं का उल्लेक मिलता है जैसे युनानी सुरोतों के आधार पर हमें युनानी शासक सिकंदर, उसके आक्रमन और उससे संबंधित अन्य विश्यों के बारे में पता चलता है चंदरगुप्त के शासनकाल में भारत में युनान के राज़दूद मेगस्थनीज ने इंडिका नामक एक पुस्तक लिखी थी जिसके कुछ अंश आज भी सुरक्षत हैं और जिनका अन्य लेखक उदाहर्न देते हैं प्रिश्ट 27 पर एक मांचित रहे सुरोत हमारे अतीत 1, NCRT प्रिश्ट 10 प्रिश्ट संख्या 28 चंद्रगुप्त के शासनकाल में भारत में युनान के राज़दूद मेगस्थनीज ने इंडिका नामक एक पुस्तक लिखी थी जिसके कुछ अंश आज भी सुरक्षत हैं और जिनका अनेक लेखक उदाहरन देते हैं इस पुस्तक में मौरे कालीन प्रशासन, सामाजिक वर्गों और लोगों के आर्थिक कारे कलापों का विस्तरत विवरण मिलता है मेगस्तनीज के विवरण के साथ ही अन्य साहितिक स्रोतों जैसे कौटिल्य के अर्थिशास्त्र, विशाक दत्र के मुद्राराक्षस नाटक तथा जैन और बौध धर्म की पुस्तकों में भी मौरे कालीन शासकों और शासक वर्गों का विस्तरत विवरण मिलता है कुछ युनानी और रोमन विवरणों से भी भारतिय पत्तनों के अस्तित्व और भारत तथा रोमन सामराज्य के बीच व्यापार की वस्तूओं के बारे में पता चलता है काल, ईसा की पहली और दूसरी शताबती चीन से भारताय यात्रियों के विवरणों में भी हमारे समाज, राजविवस्था और अर्थविवस्था की दिल्चस्प जानकारी मिलती है दो विख्यात चीनी यात्री जो भारताय वे फाशियन और श्वेंट सांग थे ये दोनों बौध थे वबौध धर्म स्थलों की यात्रा करने और बौध धर्म के अध्ययन के लिए भारत आये थे फाशियन पांचवी शताबदी के आरंभ में आये थे जबकि श्वेंट सांग सात्वी शताबदी की शुरुआत में फाशियन ने गुप्तकाल के भारत की सामाजिक, धर्मिक और आर्थिक स्थिति का वर्णन किया जबकि श्वेंट सांग ने राजा हर्ष के काल में लोगों के जीवन और स्थिति का वर्णन किया है मुगल काल में अनेक यूरोपिय व्यापारी और यात्री भारत आये उनमें से कुछ ने किसानों सहिद आम लोगों की जीवन स्थितियों का उल्लेक किया राल्फ फिच जो सोल्वी शताबदी के अंत में भारत आये थे उन्होंने बताया कि बनारस उत्रप्रदेश की लोग बहुत कम कपड़े पहनते थे यात्री डीलेट ने उल्लेक किया कि लोगों के पहनने के लिए परयाप्त कपड़े नहीं थे इन दोनों ने लिखा है कि लोगों का रहन सहन सादा लेकिन कठिन था आम लोग प्राया, चावल, मोटे अनाज और दालें खाते थे बंगाल और तट्येक्षेत्रों में इनके स्थान पर मचली और दक्षणी भारत में मास खाया जाता था देश के उत्तरी भाग में लोग सामानने तहा गेहूं, डालें और सबजियां खाते थे देश में विभिन नकालों में बाहर से आये लोगों की कला और वास्तुकला ने भी हमारी विविदता पूर्ण संस्कृती पर अपनी चाप छोड़ी मुगल काल में यहां जिस संस्कृती का उदै हुआ हुआ उत्तुर्क, इरानी और भारतिय संस्कृती का मिश्रण थी बाग लाहुर का शाली मार बाग और पंजाब का पिंजौर बाग हैं यह बाग आज भी परेटकों में काफी लोकप्रिये हैं यह बाग बगीचे सभी समुदायों के लोगों के लिए शान्ती के स्थल थे वास्तुकला के क्षेत्र में तुर्क और अफगानी लोग अपने साथ फार्सी और मध्धे एशिया की शैलियां भी लाएं जो समय के साथ भारतिये वास्तुकला की शैलियों में मिल जुल गई सल्टनत और मुगलकाल की इमारतों में गुम्बदों और महराबों का प्रयोग हुआ है पेज 29 प्रिश्ट संख्या 29 पर तीन चित्र है पहले दो चित्र बाग बगीचों के है और तीसरा चित्र गुम्बद और महराब दिखा रहा है ये दोनों शैलियां गनित और अभियांत्रिकी कोशलों के पूर्ण ग्यान पर आधारित थी इनका उप्योग मस्जिदों, महलों, शहरों और निजी भवनों के निर्माण में होता था दूसरी संरचना जिसको अकसर निर्मित किया जाता था लंबे पतले बुर्ज या मिनारे थी इन भवनों की सजावट काफी हद तक भारतिय थी सल्तनत और मुगलकाल में वास्तुकला की भारतियता इसलिए भी मौजूद थी क्योंकि विभिन भवनों के निर्माण में लगे अधिकांश शिल्पकार मुखे रूप से भारतिय मूलके होते थे भारतिय संगतराशों यानि पत्थर की कटाई करने वालों के कौशल का भी इसके लिए पूरी तरह से उपयोग किया गया था विभिन भवनों की सजावट में तुर्क, जामितिये और फूलदा डिजाइनों का प्रयोग करते थे उन में खुरान की आयते लिखे शिलालेग भी शामिल थे अर्बी लिपी स्वाइम एक कलावस्तू बन गई थी मूल भारतिये डिजाइन में मुख्य तहा घंटी और कमल के डिजाइन होते थे संगीत भी सम्रद्ध हुआ, संगीत की हिंदुस्तानी शैली पर फार्सी और अर्बी शैली का प्रभाव पड़ा वाद्धे यंत्रों में सितार, सारंगी और तबला लोगों में अधिक प्रचलित हो चले थे भाशा और सहित्ते एक अन्यक शेत्र था जो विभिन्नकालों में आये लोगों से प्रभावित हुआ सल्तनत और मुगलकाल में देश के अधिकांश भागों में राच दर्बारों की भाशा फार्सी थी अनेक क्षेत्रिय भाशाएं फार्सी से प्रभावित हुई बहुत सी क्षेत्री भाषाओं की शब्दावलियों में फार्सी शब्दों का सामाने दहा प्रयोग किया जाता था गुंबद और महराब पहले भी थे लेकिन इनका व्यापक सतर पर निर्मान नहीं किया जाता था यही नहीं, महराब बनाने के सही व्यज्ञानिक तरीकों का उप्योग विरले ही किया गया था। प्रिष्ट संख्या 30 प्रिष्ट संख्या 30 पर दो चित्र हैं, जिन में वाद्दे यंत्र दिखाए गए हैं। फार्सी और हिंदी के मिश्ण से एक नई भाषा उर्दु का विकास हुआ। उर्दु का व्याकरण हिंदी के व्याकरण जैसा ही था। लेकिन शब्द फार्सी, तुर्की और हिंदी भाषा के होते थे। दक्षणी भारत में बोली जाने वाली उर्दू, तेलुगू और मराथी से प्रभावित थी। भारत के पश्चिमी तट के प्रदेशों में अर्बी का उप्योग पश्चिम एशिया के व्यापारी करते थे। और इसने स्थानिय भाषा को भी काफी प्रभावित कर दिया। कुछ प्रसिद्य संस्क्रित रचनाय, पुराण, रामायन, महाभारत आदी क्षेत्रिय भाषाओं में उप्लब्द थी। और फिर इनका क्रमशा अर्बी और फार्सी में भी अनुवाद हो गया था। कुछ कविताएं और नाटक क्षेत्रिय भाषाओं तथा अर्बी और फार्सी में भी लिखे गए थे। इन में श्रीनात का हर्विलास और मलिक मुहम्मद जैसी का पदमावत काफी लोकप्रिय हो गए थे। अमीर खुसरो के बारे में बारा सो त्रेपन से तिरह सो पच्चीस अमीर खुसरो को भारती होने पर गर्व था। वे कहते थे कि मैं दो कारणों से भारत की प्रशनसा करता हूँ एक दो इसलिए क्योंकि भारत मेरा जनमस्थान और हमारा देश है। देश प्रेम एक महत्वपूर्ण दायत्व है। हिंदुस्तान स्वर्ग के समान है। इसकी जलवायू खुरासान से बहतर है। ये वर्श भर हरा भरा और फूलों से युक्त रहता है। खुस्रो का भारत प्रेम दिखाता है कि तुर्की शासक वर्ग, विदेशी शासक वर्ग की तरह व्यावार करने को तयार नहीं था। और भारतीय मुल्की और भारत से बाहर की संस्कृतियों के बीच मेल के लिए जमीन तयार हो गई थी। खुस्रों ने हिंदी सहित, जिसे वे हिंदवी कहते थे, भारतीय भाषाओं के प्रशंसा की है। उनके कुछ यहाँ वहाँ बिखरे हिंदी छंद मिले हैं। हालां कि जिस हिंदी रचना, खालिक बारी को अकसर खुसरों की रचना कहा जाता है, उसके बारे में पूरी संभावना है कि वो उसी नाम के बाद के कवी की रचना है। वे संगीतकार भी थे और उन्होंने प्रसिद्ध सूफी संद निजामुद्दीन ओलिया द्वारा आयोजित धार्मिक संगीत सभाओं यानि समा में भाग लिया था। उन्होंने चिश्टी सभा में कॉल अर्भी शब्द जिसकार थे कथन की शुरुआत करके एक विशिष्ट शैली दी जो की कव्वाली की शुरुआत या समापन पर गाया जाने वाला च्छन्द था। इसके बाद फार्सी, हिंदवी या उर्दू भाषा में सूफी कविता पढ़ी जाती थी। इसे गव्वालों द्वारा यानि जो इन गानों को गाते थे गाया जाता था। आज गव्वाली पूरे उप महाद्वीप में सभी मुसलिम दरगाहों पर गायी जाती है। अमीर खुसरो अपनी कविताएं फार्सी में लिखते थे, जिन में उनके भारत प्रेम और भारती होने पर गर्व करने की जलक मिलती है। इस प्रकार भाषा और सहित्ते उन लोगों तोरा प्रभावित हुए थे जो बाहर से यहां आए और उन्होंने इस उप महाद्वीप को अपना घर बना लिया। जहां तक भारती ये भोजन का संबंध है, इसके लिए मध्यकालीन अवधी, विशेशता, महत्वपूर्ण थी। मध्य एशियाई लोगों, फार्सियों और तुर्कों के आने से भारती ये व्यंजनों पर अत्यधिक प्रभाव पड़ा। पश्चिम एशिया के मुसल्मान बार्वी शताबदी में मुगलई व्यंजनों को भारत लाये थे, जब मुगल शासकों ने भारत के बड़े भाग को जीत लिया था। मुगल समराटों के लिए मेवों और गिरियों से अनिक प्रकार के व्यंजन बनाये जाते थे। मुगलों के बढ़िया मसालेदार स्वादिष्ट सुगंध युक्त व्यंजन जिन में अनेक विदेशी मसाले मेवे और गिरियां, सुगंध, तूद और मलाई का इस्तेमाल होता था, आज भी भारत ये भोजन का महत्वपूर्ण हिस्सा बने हुए हैं। काली बिर्च, डालचीनी, जाएफल, लौंग और अदरक जैसे मसालों का उप्योग मुगले वेंजनों में किया जाता था। बिर्यानी, कोर्मा, पुलाव, भुना मास और कबाब आदी आज भी प्रचले थें। जब बाबर ने भारत पर हमला किया, तो वो मध्य एशिया से अपने खान-पान के आदतें जैसे भुना मास तथा फल एवं गिरियों को भी लाया। हुमाईयों ने चावल के पुलाव और मास के दम-पुख्त यानि स्ट्यू जैसी नई किसमें शुरू की। बंद बरतन में दम शैली से चीजें पकाना काफी हद तक मुखलाई पाक कला से संबध है। यात्रियों के रहने के निवास्थान जिन्हें विशेश रूप से किसी धार्मिक संगठन या समूह द्वारा चलाया जाता है। खानका एक विशाल भवन जिसमें हर आगन तुक और उसमें रहने वाले के लिए अलग-अलग आवास की विवस्था होती थी। सूफी संतों का उदय इसलाम के बहुत शुरुवाती चरण में ही हो गया था। इन में से अधिकांश लोग गहरी आस्था वाले लोग थे और पूर्ण तहा साधा जीवन बिताते थे। कुछ आरंबिक महिला रहस्यवादी सूफी संतों जैसे राबिया और मनसूर बिन हलाज ने ईश्वर और आत्मा के बीच बंधन की रूप पे प्रेम पर बहुत बल दिया था। शिक्षक या पीर और उनके शिश्या मुरीद के बीच संबंद सूफी तंत्र का प्रमुक अंग था। हर पीर अपने काम को जारी रखने के लिए एक उत्तराधिकारी या वली को नामित करता था। सूफी संथ आम जनता के बीच बहुत लोकप्रिये थे। क्यूंकि उन्होंने अपने कत्नों उपदेशों को गे पदों के रूप में प्रस्तुत किया था। जिसे वे कव्वाली कहते थे। इन गे पदों में आत्मा की ईश्वर से निकटा पर बल दिया जाता था। बहुता इसके लिए वे हिंदी के चंदों का प्रयोग करते थे। निजामुद्दीन ओलिया ने तो योग की श्वास क्रियाओं को भी इतनी अधिक पूर्णता से अपना लिया था कि आम लोग उन्हें सिध्ध या पूर्ण पूरुष कहते थे। सूफियों का संगठन उनकी कुछ क्रियाएं जैसे तप, हुपवास और सांस रोकना आधि को प्राया बौद्ध धर्म और हिंदु योग के प्रभाव के रूप माना जाता है। ग्यारवी शताबदी में सूफी मत ने भारतिय समाज को प्रभावित किया। सूफी लोग धर्म के बाहरी आडंबरों को अस्विकार करते हुए ईश्वर के प्रती प्रेम और भक्ती तथा सभी मनुष्यों के प्रती दयाभाव रखने पर बल देते थे। खेलकूत के क्षेत्र में कुछ खेल जो प्रचलित हुए और आज भी खेले जाते हैं उनमें शत्रंज, चौपड, नाड यानि फारसी बालज़ड और ताश है। अमीर खुसरो और मलिक मुहम्मद जैसी ने अनेक अफसरों पर शत्रंज के खेल का उल्लेक किया है जो लोगों में काफी प्रचलित था। शत्रंज का एक अन्य प्रकार जिसे शत्रंज़ई कामिल या चदुष्टक शत्रंज कहते थे वो भी उस समय खेला जाता था। शासक वर्ग के लोग पोलो के शौकीन थे और घुरदोर एक प्रचलित मैदान में खेला जाने वाला खेल था। इस खेल की उत्पत्ती ही फारस में हुई थी। एतिहासिक अभी लेखों में ये कहा गया है कि कुटुबदिन एबक लाहॉर में पोलो खेलते समय एक दुरगटना में मारा गया था। तुर्क लोग पोलो के बहुत शौकीन थे। सल्तनत और मुगलकाल के राजपूत शासक पोलो खेलने में माहिर थे। दूसरा प्रमुख विकास जिसने समाज के सभी वर्गों के जीवन और दशा को प्रभावित किया, ग्यारवी शताबदी से सूफी मत का प्रसार था। इस शताबदी में बड़ी संख्या में सूफी मध्य एशिया से आए और हिंदुस्तान में बस गए। ये प्रक्रिया दिल्ली सल्तनत की स्थापना के साथ और सशक्त हो गई। चिष्टी सिलसिला सबसे अधिक प्रभावशाली संत परंपरा थी। इसमें अजमेर के ख्वाजा मुएन उद्दीन चिष्टी, दिल्ली के खुटुबदीन बख्तियार काकी, दिल्ली के ख्वाजा निजाम उद्दीन ओलिया और गुलबर्क के बंदानावाज गीसु दर रीती रिवाजों को नकारते हुए प्रेम को ईश्वर से मिलन का माध्यम मानते थे। सूफी अपनी सभाएखान काहों यानि धर्मशालाओं में करते थे। सभी प्रकार के शृद्धालू जिसमें राजकुल, अभिजात वर्ग और आमजन आदी शामिल थे, वहां जाया करते थे। आज भी लोग संतों का आशिरवाद लेने और कव्वाली समारोहों में भाग लेने के लिए दर्गाहों में जाते हैं। लोग मानते थे के सूफी संतों के पास चमतकारी शक्तियां होती हैं, जो रोगों, कष्टों और परेशानियों से उन्हें निजात यानी छुटकारा दिला सकती हैं। सूफी संतों के मकबरे या दर्गाह तीर्थ स्थल बन गए, जहां विभिन समुदायों के हजारों व्यक्त आने लगे। आज भी बड़ी संख्या में विभिन धर्मों और समुदायों के लोग सूफियों के दर्गाहों जैसे अजमेर में मुएनुद्दीन चिष्टी की द जर्बार किसी शेख यानी धर्मगुरू का निधन होने पर मकबरे में उसका वो धर्मस्थल जहां उसके अनुयाई उसके प्रती शद्धा भक्ती प्रगट करने के लिए जमा होते हों। और उनकी दशा के विश्टे में क्या लिखा। आओ चर्चा करें। आप KGBV में कराटे, संगीत, नुत्य आदी, अनेक क्रिया कलाप कर रही हैं। आपके विचार से ये सब भारत के विभिन्न राज्यों अत्वा विदेशों के संस्कृतियों से किस तरह प्रभावित हैं। पांच, क्या आपके शहर या गाउं में कोई खानका या दरगा है, पता लगाईए कि इनका निर्मान कब हुआ था और वहां किस प्रकार के कारे कलाप होते हैं। आओ करके देखें। 6. अपने गाउं की चित्रकारी और शिल्पों के चित्र एकत्रत कीजे और उन्हें स्क्राब बुक में लगाईए। 7. समारकों का एक चित्र संग्रे यानि आल्बम बनाईए और उनके बारे में संक्षिप्त विवरण लिखिए। जाने कितने ही देशों से भारत आये नूग अलेक। रंग रूप वेश भाषा रंग रूप वेश भाषा या थी जिनकी एक। जाने कितने ही देशों से भारत आये नूग अनेक। कुछ लेने धन आये थे तो। कुछ करने व्यापार। दीविभेता भरी सब धता का। फिव यही बने आधार। हाँ रंग रूप वेश भाषा रंग रूप वेश भाषा ना थी जिनकी एक। जाने कितने ही देशों से भारत आये नूग अनेक। कौन है हम्बे परदेसी और। कौन है भारत वासी नहीं जाने सकता यह कोई। हमने वसी एक तारेसी। रंग रूप वेश भाषा रंग रूप वेश भाषा ना थी जिनकी एक। जाने कितने ही देशों से भारत आये लूग अनेक। कर दो भारत आये लूप वेशों से भारत आये लूप लूप वेशों से लूप एगा आये लूप रंग भारत आये लूप नहीं प्यूबग